नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे channel Manjeet Yadav ATC officer में। आज हम बात करेंगे कि फ़िज़िक्स में किस तरह से अपनी गाड़ी को पार लगाना है। फ़िज़िक्स से बहुत लोग डरते हैं कि मैं फ़िज़िक्स में नहीं कर पाऊँगा, लेकिन आपको डरने घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप टू द पॉइंट पढ़ाई कीजिए, क्या चीज़ें पूछी जाएंगी उन उन टॉपिक्स को बहुत ज़्यादा पढ़िए, जिनसे नहीं पूछे जाने के चांस है उनको कम पढ़िए। हालांकि कुछ भी चीज़ हंड्रेड परसेंट नहीं होती है, इस बार पैटर्न चेंज भी हो सकता है, लेकिन प्रीवियस जो हमारे एक्सपीरियंस हैं उसके आधार पे हम आपको बता रहे हैं। तो फिजिक्स के अंदर बेसिकली हम तीन चार टॉपिक हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, उनसे मतलब काफ़ी कवर होता है लगभग सेवेंटी एटी परसेंट सिलेबस, तो उसकी बात करेंगे। जिनमें सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है नेचर ऑफ लाइट। इसमें आता है polarisation, diffraction, interference, Newton's ring and resolving power. इनके पिछले पेपर में 2018 वाले में आठ से नौ सवाल पूछे गए थे, तो अपने आप में बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। मैं आपको अभी इस वीडियो में ये बता रहा हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं, मैं कैसे पढ़ने हैं ये सब मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, बस आपको गाइड कर रहा हूँ कि इनको ध्यान से देखो, यहाँ से सवाल पूछे जाने के बहुत ज़्यादा चांस हैं। ठीक है, तो कौन-कौन से सवाल पूछे गए थे उन पे भी हम धीरे-धीरे अपनी दृष्टि डालने वाले हैं अभी। तो सवालों की बात करें तो इनमें पहला सवाल था कि फ्रेस्नेल्स बाई प्रिज्म एक्सपेरिमेंट की अरेंजमेंट पे था, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेस्नेल्स बाई प्रिज्म। इसके दो सवाल, इस ओनली इसी टॉपिक के दो सवाल इस पेपर में पूछे गए थे। तीस में से दो सवाल फ्रेस्नेल्स बाई प्रिज्म के पूछना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, तो इसको ढंग से घोट देना चाहिए आपको। You should be very much prepared in this topic. Second सवाल इसमें पूछा गया था, वो पूछा गया था कि पोलराइजेशन के बारे में। पोलराइजेशन के भी पेपर के अंदर कम से कम चार पांच सवाल पूछे गए थे, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पोलराइजेशन। किसी भी जहाँ से भी नेट पे मिल जाए आपको, कहीं एनसीईआरटी में या फिर कोई बीएससी की बुक में कहीं भी मिल जाए, पोलराइजेशन को अच्छे से आपको पढ़ना है, उसको निचोड़ देना है ढंग से। अब बात करते हैं हम, ये फिर से तीसरा सवाल जो था ये फिर से मतलब बाई प्रिज्म का पूछा गया था इस कैटेगरी वाले टॉपिक्स में से। उसके बाद चौथा जो सवाल एक और है वो पूछा गया है पोलराइजेशन के बारे में कि दो पोलराइजेशन है, एक एनालाइज़र है, तो उनका किस तरह से एंगल निकालना है, तो उसका सवाल था। तो पोलराइड्स के बारे में ढंग से पढ़ना है, मैंने आपको ऑलरेडी बोल दिया है कि यदि आप पढ़ लोगे, हो सकता है आपको कुछ भी नहीं आता हो इस टॉपिक के बारे में, लेकिन आप पढ़ोगे, धीरे धीरे जानकारियाँ गेन करोगे तो डेफिनेटली कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं होती, आप कर सकते हो। फिर सवाल आता है कि सर्कुलर पैचेस जो होते हैं ट्रीज़ में से जब सनलाइट आती है तो डिफ्रैक्शन से होता है, स्कैटरिंग, उन सब के बारे में सवाल था, तो वो भी आपको यहीं से ही पढ़ने को मिलेगा, इस थ्योरी पार्ट से ही। उसके बाद अगला सवाल है, छठा सवाल रिजॉल्विंग पावर से रिलेटेड है, तो वो सवाल भी इसी टॉपिक में आपको पढ़ने को मिलेगा।
ठीक है, तो आपको एन सी ई आर टी या राजस्थान बोर्ड की जो बुक है उसके अंदर ये नेचर ऑफ लाइट का जो टॉपिक है सबसे पहले आप वहाँ से पढ़ें। उसको पढ़ने के बाद आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा और कम से कम मान के चलो यदि आठ सवाल आए तो उनमें से आप चार सवाल करने के लायक हो जाओगे, आराम से करोगे। अगला सवाल इसी उस कैटेगरी में था कि ये जो लाइट्स हैं हमारी उनके बारे में था कि ये जो वेव्स हैं ये कौन कौन सी वेव होती हैं जो पोलराइज नहीं होती हैं। ठीक है, तो ये पोलराइजेशन और वेव से मिक्स सवाल था, तो इस तरह से दोनों ही इंपॉर्टेंट हो गए अपने आप में, वेव और पोलराइजेशन। ठीक है, इससे नेक्स्ट अगला मैंने बताया था फिर से फ्रेशनल्स बाई प्रिज्म का एक क्वेश्चन फिर से आया है, तो दो सवाल वहाँ से आए थे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ढंग से करना है। न्यूटन्स रिंग का एक क्वेश्चन आया था और उसके बाद एक आया था ये पोलराइजेशन एंगल से रिलेटेड एक सवाल था। टोटल दस सवाल 2018 के पेपर में नेचर ऑफ लाइट से कवर हुए थे, जिसमें आपको थोड़ा सा बीएससी में जाना पड़ेगा और थोड़ा आपको इलेवन ट्वेल्थ की, बेसिकली वो ट्वेल्थ की क्लास में ही है, इलेवंथ में भी नहीं है, ट्वेल्थ के अंदर आपको फिजिक्स के अंदर पढ़ना पड़ेगा। तो आप निश्चित रूप से सौ परसेंट अच्छा स्कोर कर सकते हो और आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है। अब हम बात करते हैं जो दूसरा सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है वेव थ्योरी, जिसमें type of waves, properties, group velocity, group and phase speed, electromagnetic behaviour of waves, इन सबसे यदि हम बात करें तो आठ से दस सवाल प्रीवियस पेपर्स में कवर हुए हैं। 2017, 2018 आप पेपर उठा के देख सकते हैं। 2015 और 16 के अंदर थोड़े कम आए थे, लेकिन लास्ट के जो दो साल हैं उनके अंदर काफ़ी सवाल पूछे गए हैं। तो ये अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाते हैं, आपको इनके बारे में पढ़ना है। तो इनमें से उदाहरण के लिए कौन-कौन से सवाल आए थे तो उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें एक पहला नंबर पे जो क्वेश्चन दे रखा है उसमें पूछा हुआ है कि ऑब्जर्वर की, ये साउंड वेव से रिलेटेड सवाल है कि कोई स्टेशनरी ऑब्जर्वर होता है, कई बार मूविंग होता है, कई बार सोर्स मूविंग होता है, तो उन सब का हम कैसे निकालते हैं, तो वो साउंड वेव का टॉपिक पढ़ के आपको मिलेगा, लेकिन ये वेव के अंदर ही आता है। अगला सवाल इसमें आया था कि लॉन्गिट्यूडनल वेव्स जो होती हैं उनकी फ्रीक्वेंसीज के रिलेटेड सवाल आया था, तो उनमें आपको वो वहीं पे ही मिलेगा ये सारी चीज़ें वेव के अंदर ही। उसके बाद वो जो मैंने पहले भी बताया था पोलराइजेशन में भी, ये सवाल वेव्स में भी मैंने कवर किया है कि कौन-कौन सी वेव्स हैं जो मतलब कि पोलराइज नहीं होती हैं। अगला सवाल है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से रिलेटेड है, ये वेव इक्वेशन के बारे में। पांचवा छठा सवाल जो है एक है एक्सरे डिफ्लेक्टेड होती है, किसके द्वारा डिफ्लेक्ट होती है उसके ऊपर है। एक सवाल इसके अंदर पूछा गया है वो है पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में पूछा गया है, ये भी मतलब कि वेव प्रॉपर्टीज़ का ही है।
तो ये दोनों topics nature of light and waves अच्छे से पढ़ लोगे तो मैं गारंटी दे रहा हूँ आपके पंद्रह से लेकर के बीस सवाल तक के क्वेश्चन आएंगे जो आप अच्छे से कर सकते हो। और बहुत ही मतलब इतना नहीं है कि आपको पूरी फिजिक्स पढ़ने की ज़रूरत है इनके लिए, और बीस नंबर तक आप जा सकते हो। उसके बाद देखो सातवां और आठवां सवाल पूछा गया था, वो भी वेव्स के बारे में ही था कि मटेरियल पार्टिकल्स जो होते हैं ना वो एसोसिएट होते हैं, क्वांटम मैकेनिक्स में पता ही है वेव पैकेट्स होते हैं, तो वो उसका आंसर हो जाएगा। तो ये सारे के सारे हैं। और अगला सवाल है ग्रुप वेलोसिटी के बारे में है। अब कुछ इनके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो जिसमें मॉडर्न फिजिक्स बच जाती है आपकी, मैग्नेटिक फील्ड और एप्लीकेशन, जिसमें आपके मैग्नेटिक फील्ड निकालना, उसका इफ़ेक्ट क्या होगा, उसकी वजह से करंट, करंट के द्वारा कितनी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुई है, वो सब इसमें कवर होंगे। Unit dimensions and important coefficients जैसे होते हैं, कोफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी, इन सब के बारे में सवाल पूछते हैं, इसकी यूनिट क्या होगी, ये सब क्वेश्चंस आ चुके हैं पेपर के अंदर। तो ये छोटी-छोटी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। मैंने इन सब के अंदर ये सब जो टॉपिक है, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन हो गया, फ्रिक्शन हो गया, प्योर रोलिंग और जो रोटेशनल मोशन, इन सब के सवाल मैंने ये टॉपिक भी नहीं डाले क्योंकि इनसे बहुत ही कम सवाल पूछे गए और आते हैं तो बहुत आसान सवाल आते हैं। आप एन सी ई आर टी में सरसरी नज़र से उन टॉपिक्स को ज़रूर देखना, आप निश्चित रूप से बिना किसी हार्डवर्क के उनके सवाल सौ परसेंट सही करके आओगे। लेकिन ये जो टॉपिक्स हैं इनके सवाल आप गलत भी करके आओगे यदि आप थोड़ा अच्छे से तैयारी नहीं करोगे तो इनसे कवर भी ज़्यादा होता है, क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो मैं वही एडवाइस करूंगा कि N C E R T eleven twelfth की आप पढ़ें। ट्वेल्थ के अंदर बेसिकली नेचर ऑफ लाइट को बहुत अच्छे से पढ़ना है आपको, वेव पार्ट्स, वेव, वेव वाला जो पोर्शन है उसको बहुत अच्छे से पढ़ना है। बीएससी को आप में डीप में जाना है यदि थोड़ा तो पढ़ना पड़ेगा आपको, क्योंकि कुछ कुछ न्यूमेरिकल्स थोड़े डिफिकल्ट थे जो आप ट्वेल्थ लेवल पे नहीं कर पाओगे। बस इतना सा है इस एग्ज़ाम के अंदर, चालाकी से पढ़ाई करो और टू the point पढ़ाई करो, कोई रोक नहीं सकता आपको सफल होने के लिए। फिजिक्स मतलब बहुत बड़ा पोर्शन हो गया, लेकिन यदि मैंने बात करूँ टॉपिक्स के हिसाब से तो लिमिटेड टॉपिक्स हैं, आप टू the point पढ़ के उसको एक महीने के अंदर ख़त्म कर सकते हो। और अभी तो पेपर के पता नहीं, हो सकता है दो महीने बाद हो, तीन महीने बाद, मुझे लगता है अप्रैल तक ही पेपर होगा आपका, मार्च लास्ट या अप्रैल तक, तो काफ़ी टाइम है। जो जीरो बैलेंस से खाता खोल रहे हैं फिजिक्स के अंदर वो भी अपना सिलेक्शन पा सकते हैं। तो आप सभी को मेरी तरफ से शुभकामनाएं। आपने पढ़ाई स्टार्ट कर दी होगी, नहीं करी है तो आज, आज से ही आप पढ़ाई स्टार्ट कर दें। और किसी भी तरह की कोई भी समस्या है, किसी को किसी भी तरह का लग रहा है कि ये हेल्प चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, निश्चित रूप से आपकी हेल्प की जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।